वहाँ पर जब जैसे मैं वहाँ पर खड़ा हुआ तो कम से कम डेढ़ सौ लोग थे, आपस में सब लोग डंडा ले रखे थे। मुझे जहाँ तक लग रहा था कि वो बाहर के ही बच्चे थे। JNU बच्चे दूसरे के लिए हक के लिए लड़ते हैं।
नमस्कार, National India News देख रहे हैं आप। मैं इस वक्त JNU में मौजूद हूँ। कल जिस तरीके से JNU पर 100 नकाब पोशों ने जिस तरह से JNU पर हमला किया, वो कहीं ना कहीं एक मौजूदा सरकार पर बहुत बड़े सवालिया निशान खड़ा हो रहा है। इसी पर बात करने के लिए जो कल जो हिंसा हुई JNU में, आ, ऑटो चालक है हमारे साथ, वो कल आ, घायल हुए, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो इसको किस तरह से देखते हैं। आ, कल आपका नाम मैं पहले जानना चाहता हूँ।
मेरा नाम श्री राम भारती है।
क्या करते हैं आप?
जी मैं ऑटो चलाता हूँ, मेरा ऑटो ये खड़ा है।
हाँ, तो कल जो क्या क्या हुआ JNU में, जिस तरह से हिंसा हुई और सौ नकाब पोशों ने जिस तरह से अटैक किया, क्या लगता आप क्या अपने आंखों से क्या क्या देखा आपने, जरा हमारे दर्शकों को विस्तार से बताइए।
सर मैं जब मैं JNU में आया, मतलब मुनिरका मेट्रो से आया, मुनिरका मेट्रो से आया, मैंने यहाँ पे पेरियार हॉस्टल पे आया।
हम्म। हम्म।
पेरियार हॉस्टल पे आने के बाद मतलब यहाँ पर जब जैसे मैं वहाँ पर खड़ा हुआ तो कम से कम डेढ़ सौ लोग थे, आपस में सब लोग डंडा ले रखे थे, लेफ्ट और राइट पता नहीं कौन कौन पार्टी, हमें से कोई मतलब नहीं है।
हम्म। हम्म। नहीं, लेकिन इल्ज़ाम है कि वो बाहर से लोग आए थे, वो बाहर से JNU से अटैक किया।
सर हमें क्या,
नहीं, आप आप आपको लग लग रहा है कि मतलब वो JNU के बच्चे हैं या वो आपस में भिड़े हैं?
मुझे जहाँ तक लग रहा था कि वो बाहर के ही बच्चे थे, हाँ जी।
बाहर के बच्चे हैं। तो क्या क्या हुआ जरा हमारे दर्शकों को बताइए कि कैसे कौन कौन लोग थे, कैसे थे, क्या है?
भीड़ में उतना मेरे को समझ में नहीं आया कि कौन कहाँ का था।
अच्छा, अभी आप इलाज कहाँ करवा रहे हैं, कहाँ इलाज चल रही है आपकी?
मैं मुनिरका में JNU गेट के बाहर भी इलाज करवाया मैंने।
हम्म।
मुनिरका में JNU गेट के बाहर में जब मेरा सर फटा तो मैं JNU गेट के बाहर मैंने अपना पट्टी वट्टी करवाया और ट्रीटमेंट जो भी करवाना था तो वो मैं बाहर करवाया मैंने।
अच्छा, तो क्या लगता है आपको जिस तरीके से आप पर मतलब आप वहाँ खड़े थे, आप पर अटैक किया गया, JNU के बच्चे पर अटैक किया गया, कहीं ना कहीं नहीं लगता आपको कि एक एक ये JNU को अलग दिशा में ले जाने की कोशिश की जा रही है?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे लग रहा है क्योंकि JNU बच्चे कभी आज तक मैंने इतना साल से कभी ऐसा देखा ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
JNU बच्चे दूसरे के लिए हक के लिए लड़ते हैं, दूसरे के लिए PROTEST करते हैं, मार खाते हैं, डंडा खाते हैं, और फिर भी उनको पता है कि मैं एम फिल कर रहा हूँ, एम जो भी कर रहा हूँ, I S कर रहा हूँ, पी सी एस कर रहा हूँ, उनको चार साल रहना है, पाँच साल रहना है, फिर उसको छोड़ के जाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये जो भी JNU बच्चे वो काम करते हैं आगे प्रोग्रेस बढ़ाने के लिए करते हैं कि आगे किसी के न किसी ने बच्चों के लिए किसी काम आएगा।
हाँ, जिस तरीके से JNU के बच्चे मेहनत करके आगे बढ़ना चाहते हैं, एक बच्चे, एक माँ बाप को पढ़ाना एक बच्चे को बहुत काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन इतने बड़े संस्थान में आकर एक गरीब घर के बच्चे पढ़े और उस पर इस तरह से दुर्व्यवहार दुर्व्यवहार किया जाए, ये कहीं ना कहीं गलत लगता है, नाजायज़ है।
जी
इस पर आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल। देखिए सर, पहला नंबर तो शिक्षा फ्री होना चाहिए, शिक्षा फ्री होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
हम हमारे पास ऐसा नहीं है कि मैं भी ऑटो खरीदता हूँ, मैं ऑटो चलाने वाला हूँ, तो सबसे पहले मैं टैक्स भर देता हूँ, तुरंत टैक्स भर देता हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरा गाड़ी पाँच साल में फ्री होता है और टैक्स तुरंत तुरंत मिल जाता है।
हम्म। हम्म।
वो टैक्स पैसा कहाँ जाता है?
हम्म।
हम सभी में बढ़ता है।
एक आदमी नहीं बढ़ता है, बढ़ता है सभी में बढ़ता है। वो टैक्स का पैसा सरकार के पास जाता है। सरकार को चाहिए कि हमारा हर तरीके का अर्थव्यवस्था जो है, जो ख़राब है, अर्थव्यवस्था क्यों छुपा रहे हो, जो महंगाई क्यों छुपा रहे हो? ये चीज़ महंगाई भी नहीं छुपाना, अर्थव्यवस्था भी नहीं छुपाना चाहिए। एक तो एक को टालना भी नहीं चाहिए। हम किसी सरकार के खिलाफ नहीं है, हम किसी के साथ नहीं है। हाँ, जहाँ हमारे मेरा मर्जी होगा वहाँ वोट दे सकता हूँ मैं, ये मेरी जिम्मेदारी है।
हम्म।
ये हमारा देश है, संविधान में भी लिखा हुआ है।
हम्म। हमारे चैनल के माध्यम से आपकी कुछ अपील?
हमारा अपील यही है कि सर देखिए, जो बच्चे अगर ऐसे PROTEST कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, ये कारण पूछिए ना, पहले बच्चों से कारण पूछिए ना। ये देखिए, माँ बाप होते हैं ना, तो बच, बच्चा रोता है तो पूछते हैं कि बच्चे तुम क्यों परेशान हो, टाफ़ी चाहिए, चॉकलेट चाहिए, पूछते हैं। तो सरकार को भी पूछना चाहिए। आज, आज के डेट में सरकार फुल बहुमत से आया है तो उसको पूछना चाहिए अपने बच्चों से कि क्यों इतना PROTEST कर रहे हो, किस बात के लिए PROTEST कर रहे हो। तो सरकार को ये नहीं है कि घमंड नहीं होना चाहिए।
नहीं, लगातार फीस बढ़ोतरी को लेकर JNU के बच्चे अपने मांग को लेकर, हक हुकूक की मांग को लेकर लगातार सड़क पे आ रहे थे। उसी तरीके से कल उन्होंने अपनी फी हाइक को लेकर ही प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन जिस तरीके से अटैक करना वो कहीं ना कहीं नाजायज़ है। क्या कहेंगे?
ये कौन चाहता है किसी से लड़ना?
हम्म।
कोई किसी से लड़ना नहीं चाहता है। यहाँ पे JNU में 75% बच्चे गरीब के बच्चे घर के आए हैं।
हम्म।
कोई के खेत गिरवी रख के आया, कोई माँ बाप का गहना बंधक कर रख के आया है। कोई लड़ना लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहता है।
हम्म।
ये लड़ाई झगड़ा ये आपस में लड़वाने का काम भी है, वो भी सरकार का ही है।
हम्म।
सरकार ऐसा क्यों किया, एकदम से फीस बढ़ा दिया, सब कुछ कर दिया, ठीक है बढ़ाए हो, क्यों बढ़ाए हो? शिक्षा हम, हम तो चाह रहे हैं कि पूरा इंडिया में शिक्षा मुक्त, मुक्त होना चाहिए।
हम्म।
शिक्षा और ये और मेडिकल अगर मुक्त हो जाएगा तो भारत वैसे सुधर जाएगा।
चलिए, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।